Hello everyone, welcome to our YouTube channel Sanra Advance Education. This is Treasure of Nature, a book of environment studies of class 3rd, and my name is Jyoti and today I am going to teach you lesson 15 in this book. बच्चे क्लास थर्ड की Environmental studies यानी कि EVS की बुक है जिसका नाम ट्रेजर ऑफ नेचर है और आज मैं इस बुक में आपको लेसन 15 की रीडिंग कराने वाली हूँ। चलिए देखते हैं क्या है लेसन 15 में। ये इस बुक की कंटेंट लिस्ट है और हम अभी तक इस बुक में लेसन 14 तक कवर कर चुके हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं lesson 15। This is the chapter 15 and the name of the chapter is birds. बच्चों ये लेसन 15 है और इसका नाम है Birds. चलिए स्टार्ट करते हैं। लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स क्या-क्या हैं इसके। different birds इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे अलग-अलग तरह की चिड़ियों के बारे में, Birds के बारे में। डिफरेंट फीचर्स, अलग-अलग तरह की जो चिड़ियाँ होती हैं, Birds होती हैं, उनमें अलग-अलग फीचर्स क्या-क्या होते हैं इसके बारे में हम पढ़ेंगे। Birds and their beaks, चिड़ियाँ और उनकी जो चोंच होती है, बीक होती है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। Parts of a bird's body, और इसके अलावा जो बर्ड होती हैं उसकी बॉडी के पार्ट कौन-कौन से होते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे और माइग्रेशन के बारे में पढ़ेंगे। चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले एक सेल्फ सर्वे दिया है जो कि आपको कंप्लीट करना है। Identify the birds from the riddles, riddle से आपको बर्ड को आइडेंटिफाई करके उसका नाम लिखना है। My feathers are green, मेरे जो पंख हैं वो ग्रीन होते हैं। My beak is red, और मेरी जो बीक है, जो चोंच है वो रेड होती है। Guava and green chilli I am fed, गवा मैं ग्रीन चिली और गवावा खाता हूँ। तो इसका नाम क्या है, इस बर्ड का नाम क्या है, आपको ये लिखना है। चलिए नेक्स्ट बर्ड की तरफ बढ़ते हैं। In trunk of trees holes I make, मैं जो पेड़ होते हैं उनके ट्रंक, उनका जो तना होता है, मैं उसके अंदर होल बनाता हूँ। हिडन इंसेक्ट आई इनटेक, और मैं जो छुपे हुए इंसेक्ट होते हैं, हाइड जो इंसेक्ट होते हैं, कीड़े मकोड़े होते हैं, उनको मैं खाता हूँ। तो इसका नाम क्या है, इसका भी नाम आपको लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चल स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। A bird is an animal whose front leg are modified into wings. एक बर्ड एक ऐसा एनिमल होता है जिसके आगे के पैर एक पंख के रूप में मॉडिफाई होते हैं। It has light hollow bones and is covered with feathers. इसकी हड्डियाँ जो होती हैं, बोन्स जो होती हैं, वो खोखली होती हैं और वो पंखों से ढकी हुई होती हैं। किससे कवर होती हैं? फीदर से कवर होती हैं। A bird has two legs and feet. चिड़िया जो होती है उसके दो पैर या feet होते हैं।
It has four toes on each foot. इसके जो पैर होते हैं उस प्रत्येक पैर में चार उंगलियां होती हैं। डिफरेंट बर्ड डिफरेंट फीचर्स, अलग अलग तरह की जो चिड़िया होती हैं उनके क्या क्या अलग अलग फीचर्स होते हैं उसके बारे में पढ़ते हैं। Birds that we see around us have many interesting features. वो Birds जो हमारे आसपास रहती हैं उनमें बहुत सारे रोचक फीचर्स होते हैं, बहुत सारे इंटरेस्टिंग फीचर्स होते हैं। Let's learn about some of them. आइए कुछ के बारे में पढ़ते हैं। The parrot has green feathers and a curved red beak. जो पैरट होता है उसके feathers ग्रीन होते हैं, उसके पंख ग्रीन होते हैं और उसकी जो चोंच होती है वो कर्व शेप की होती है। It can be taught to repeat what we say. इसको हम सिखा सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, जो भी हम बोलते हैं उसको वो रिपीट करे और उसको बोले, जैसा हम बोलते हैं वैसा ही इसको बोलना हम सिखा सकते हैं। बात करते हैं स्पैरो की। The sparrow is a small speckled brown bird that we see around our homes. जो स्पैरो होती है छोटी चिड़िया होती है और इसके ऊपर ब्राउन कलर के धब्बे होते हैं और ये हमारे घर के आसपास हमें दिख जाती है। It has dark brown claws and a chirpy call. इसकी, इसके जो पैर होते हैं, पंजे होते हैं, वो डार्क ब्राउन कलर के होते हैं और इसकी जो आवाज़ होती है जब ये चहचहाती है वो बहुत ही ज़्यादा चिरपी होती है, बारीक सी आवाज़ें निकालती है। The cow has black and dark grey feathers and a black beak. जो कौवा होता है उसके feathers कैसे होते हैं? डार्क ब्लैक कलर के होते हैं या फिर डार्क ग्रे कलर के feathers होते हैं और इसकी काली ही बीक होती है, ब्लैक कलर की ही चोंच होती है। It claws loudly, it claws loudly to warn its companion of dangers. ये अपने कंपेनियन, इसके जो साथी होते हैं उनको ज़ोर ज़ोर से बोल करके, काँव काँव करके उनको वार्निंग देता है कि यहाँ पर डेंजर है, सुरक्षित जगह ये नहीं है, यहाँ पर कुछ ना कुछ गलत है। तो इसके बारे में ये अपने कंपेनियंस को, इसके जो साथी होते हैं उनको बोल बोल करके बताता है। The pigeon has grey, black और brown feathers and pink claws. जो पीजन होता है इसके जो feathers होते हैं ग्रे कलर के, ब्लैक कलर के और ब्राउन कलर के feathers होते हैं और इसके जो क्लॉज होते हैं, जो पंजे होते हैं वो पिंक कलर के होते हैं। पिजन्स गैदर इन ग्रुप्स और ऑन our window wills, window sills और बैल्कनीज। जो पिजन होते हैं वो हमारे घर के आसपास विंडो सिल्स और बैल्कनीज में ग्रुप में दिख जाते हैं, ग्रुप में इकट्ठा होते हैं।
The peacock has green and blue feathers. जो पीकॉक होता है, मोर होता है, उसके जो पंख होते हैं वो ग्रीन और ब्लू कलर के होते हैं। It has a fan shaped crest on the head. इसके सिर पर एक फैन शेप की आकार का क्रिस्ट होता है। When it rains the male peacock dances displaying its beautiful feathers. और जब बारिश होती है, जो मेल पीकॉक होता है वो अपने पंखों को फैला करके, सुंदर पंखों को फैला करके, दिखा करके डांस करता है। The duck is a white और ब्राउन वाटर बर्ड। जो डक होती है वो ब्राउन और वाइट कलर की वाटर बर्ड होती है, पानी में रहने वाला पक्षी होता है। It has webbed feet for swimming. इसके जो पैर होते हैं वो वेब्ड होते हैं, कुछ इस तरीके के होते हैं, और जो इसके जो वेब्ड feet होते हैं वो तैरने के लिए होते हैं। The kite has a hooked beak beak and eat eats small animals. जो काइट होती है, जो चील होती है, उसकी हुक्ड हुक्ड बीक होती है, इस तरीके की बीक होती है, चोंच होती है इसकी, और ये छोटे छोटे से जानवरों को, animals को खाती है। It flies high in the sky and when it sees some food dives down to grab it. ये आसमान में ऊंची उड़ती है, ऊंचाई पर, काफ़ी ऊंचाई पर ये उड़ती है, और जब इसको कुछ खाना, इसका भोजन दिखता है तो उसके लिए ये सीधा नीचे, उसको झपटने के लिए, पकड़ने के लिए नीचे वो आ जाती है। बात करते हैं Birds and their beaks, चिड़िए और उनकी बीक्स के बारे में बात करते हैं अब हम। Just as we have mouth, birds have a beak. जिस तरीके से हमारे एक मुंह होता है उसी तरीके से पक्षियों के चोंच होती है। Birds do not have teeth, और जो पक्षी होते हैं उनके दांत नहीं होते हैं। They use their beaks to eat. ये अपनी चोंच का ही, अपनी चोंच का जो बीक होती है उसका यूज़ करते हैं खाने के लिए। Birds also use their beaks for building nest, grooming feathers and feeding their young ones. इसके अलावा जो पक्षी होते हैं वो अपनी चोंच का और किस लिए यूज़ करते हैं, घोंसला बनाने के लिए यूज़ करते हैं। अपने पंखों को अगर अ, कुछ उनमें प्रॉब्लम है उसको ठीक करने के लिए, फैलाने के लिए इसका यूज़ करते हैं। फीडिंग their young ones, और अपने जो बच्चे हैं, इनके जो बच्चे होते हैं उनको खाना खिलाने के लिए भी अपनी चोंच का यूज़ करते हैं। Different birds have different kind of beaks. अलग अलग तरह की चिड़ियों के, पक्षियों के अलग अलग तरह की ही बीक पाई जाती है। The shape of the beak tell us Tells us what kind of food the birds eat. इनकी जो चोंच का आकार है वो हमें बताता है कि ये जो पक्षी है वो किस तरीके का भोजन करता है। Birds eat a variety of food. जो चिड़िया होती हैं, पक्षी होते हैं, वो अलग अलग तरह के, बहुत सारे तरह के खाना खाते हैं, भोजन करते हैं। They feed on nectar, plants, seeds, insect, rodents, fish, worms और other birds and even small animals. जो चिड़िया होती हैं, पक्षी होते हैं, वो जो फूलों का नेक्टर होता है, फूलों में से रस निकलता है, उसको पीते हैं। प्लांट्स, पेड़ पौधे खाते हैं और बीज खाते हैं, इंसेक्ट खाते हैं, रोडेंट्स को खाते हैं, इसके अलावा मछलियाँ खाते हैं और वर्म्स वगैरह खाते हैं। और इसके अलावा जो Birds होती हैं और दूसरी चिड़ियों को भी ये खा लेते हैं, और other birds and even small animals, और छोटे छोटे जो जानवर होते हैं उनको भी ये खा जाते हैं। Humming birds are the smallest bird of all birds which have long straight beak to sip nectar from flowers. देखिए जो ह्यूमिंग ह्यूमिंग बर्ड होती है वो सब सभी चिड़ियों में सबसे ज़्यादा छोटी चिड़िया होती है और इसके लंबी सी सीधी सी एक चोंच होती है। देखिए आप देख पा रहे हैं, जिसका यूज़ ये फूलों से रस को निकालने के लिए, नेक्टर को निकालने के लिए यूज़ करती है। ये फूलों का रस को पीती है। नेक्स्ट बर्ड की बात करते हैं। Parrot have hard curved beak to crack nuts and eat hard fruits. जो तोता होता है उसकी जो बीक होती है बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, कर्व्ड शेप की होती है, कर्व शेप की होती है और इसका यूज़ करके वो आसानी से जो नट्स होते हैं या फिर हार्ड फ्रूट होते हैं उनको कट कर लेता है। बात करते हैं ईगल की। Eagle and vultures have sharp hooked beak to tear the flesh of small animals and birds. जो ईगल और वल्चर होते हैं इनकी शार्प मतलब बहुत पैनी सी और हुक इस तरीके की, इस आकार की इनकी चोंच होती है, जिसका यूज़ करके वो दूसरे एनिमल के जो मांस होता है उसको चीर फाड़ कर सकते हैं, या फिर दूसरे जो Birds हैं जिनको ये खाते हैं उसके मांस को भी चीर फाड़ कर सकते हैं। Ducks have flat spoon like beaks to dig mud and catch worms. इसके अलावा जो डक होती है उसकी फ्लैट मतलब सीधी सी फ्लैट स्पून लाइक बीक होती है, चम्मच के आकार जैसे इसकी चोंच होती है, जिसका यूज़ करके ये मिट्टी खोदती है और उसमें से जो कीड़े निकलते हैं उनको ये खाती है। Some birds like the great some birds like the great peck of flies, worms and great and ticks that live in the skin of other animals such as cow, buffalo and giraffe. कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जो जूं खाते हैं या फिर दूसरे कीड़े खाते हैं, या फिर कुछ एनिमल्स जो जैसे बफेलो है, गाय है या फिर जिराफ है, ऐसे जानवरों की जो स्किन होती है, क्योंकि बाल होते हैं इनके स्किन पर, तो उसमें जुएँ वगैरह हो जाती हैं, कीड़े हो जाते हैं, तो उन कीड़ों को भी कुछ चिड़िया Birds खाती हैं। पार्ट्स ऑफ Birds बॉडी, चलिए बात करते हैं Birds बॉडी के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। Birds have feathers of different shapes, size, colours and design. देखिए जो चिड़िया होती हैं, पक्षी होते हैं, उनके अलग-अलग तरह के feathers होते हैं, पंख होते हैं, उनका अलग-अलग शेप होता है, अलग-अलग साइज होता है, अलग-अलग कलर के होते हैं और अलग-अलग डिज़ाइन के भी होते हैं। Each type of feathers perform different function. अलग-अलग तरह के जो feathers होते हैं वो उनका अलग-अलग ही फंक्शन होता है। देखते हैं कौन-कौन से feathers के टाइप होते हैं। सबसे फर्स्ट पर दिया है flight feathers. They are strong and flexible feathers that help a bird to fly. इस तरीके के जो फीदर होते हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और फ्लेक्सिबल होते हैं, जिनकी हेल्प से एक चिड़िया आसानी से उड़ सकती है। Down feathers, they are small and fluffy feathers that keep the body of a bird warm. देखिए इस तरीके के जो फीदर होते हैं पक्षियों में वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, छोटे छोटे से जो पंख होते हैं पक्षियों में, मतलब सभी में ही होते हैं, छोटे छोटे होते हैं और फ्लफी feathers होते हैं ये, जो एक बर्ड के, पक्षी के शरीर को गर्म रखते हैं। बात करते हैं body feathers. They provide cover to the body of a bird and give it shape and contour. इस तरीके के जो feathers होते हैं ये बर्ड के, पक्षी के शरीर को ढकने का काम करते हैं और उसको शेप देते हैं और कॉन्टोर देते हैं। बात करते हैं टेल feathers की। सभी पक्षियों में पूंछ होती है, टेल होती है। They help the bird to change direction, increase और डिक्रीज स्पीड वाइल फ्लाइंग। ये जो टेल feathers होते हैं ये पक्षियों को डायरेक्शन चेंज करने में हेल्प करते हैं और इसके अलावा उनको अगर स्पीड बढ़ानी है या कम करनी है तो उसमें भी हेल्प करते हैं। Mostly they are big in size and flightly brightly coloured in male birds. ज़्यादातर ये साइज़ में बड़े होते हैं और मेल जो बर्ड होती हैं उनके जो कलर होते हैं वो ब्राइट कलर के होते हैं ज़्यादातर। ये इस तरीके के होते हैं, देखिए आपने देखे होंगे इस तरीके के feathers होते हैं, इनको फ्लाइट feathers कहा जाता है। ये डाउन feathers हैं जो पक्षी, जो बर्ड है उसकी बॉडी को गर्म रखने का काम करते हैं। ये बॉडी feathers हैं और इसके अलावा ये टेल फीदर हैं। चलिए बात करते हैं आगे फ्लीट एंड claws के बारे में। All birds have two feet. सभी जो पक्षी होते हैं उनके दो पैर होते हैं, दो feet होते हैं। Each foot may have two to four toes. हर एक पैर में, प्रत्येक पैर में दो से चार उंगलियां होती हैं, इस तरीके की पंजे होते हैं।
Each toe has a sharp horny and curved nail like structure called claws. हर एक टो जो होता है पक्षी का, उसमें एक शार्प कांटे जैसा और कर्व शेप का नेल होता है, जिसको क्लॉ कहा जाता है। The bird use their feet and claws to walk, hop, swim, perch and climb. देखिए जो चिड़िया होती हैं, पक्षी होते हैं, वो अपने feet का यूज़ करते हैं, क्लॉज का यूज़ करते हैं चलने के लिए, कूदने के लिए और स्विम करने के लिए, कूदने फांदने के लिए और किसी भी चीज़ को पकड़े रखने के लिए इसका यूज़ करते हैं। चलिए आज केवल इतना ही पढ़ेंगे हम। नेक्स्ट वीडियो में बाकी पार्ट को कवर करेंगे, क्योंकि अब अगर मैं वीडियो बनाऊंगी, क्वेश्चन आंसर भी कराने हैं मुझे, तो ये वीडियो लेंदी हो जाएगी, इसमें कवर नहीं हो पाएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताना, और अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.